Welcome to Webline.
President Gu जब उस कमरे में आता है तो ज़ेंग्यू ने किसी को मार दिया होता है। पहले तो President Gu उसे अपना कोट उठाता है एंड बाद में उससे पूछता है कि क्या हुआ है। ज़ेंग्यू काफ़ी डरी हुई थी तो वो ठीक तरह से कुछ भी नहीं बोल पा रही थी। तो President Gu उसे गले लगा कर कहता है कि चिंता मत करो, मैं आ गया हूँ ना, सब ठीक हो जाएगा। ये सीन यहीं पर ही कट होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि ये दोनों ही पुलिस स्टेशन से वापस आ रहे थे। President Gu कहता है कि अच्छा है कि तुमने उस इंसिडेंट की सारी रिकॉर्डिंग बना ली, इससे तुम पुलिस वालों को साबित कर पाई कि तुम तो सिर्फ सेल्फ डिफेंस ही कर रही थी। ज़ेंग्यू कहती है पोलाइट वे से कि मैंने ये सब कुछ इसलिए किया ताकि आगे चलकर मैं अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकूं। थोड़ी देर के बाद वो कहती है कि आप क्या मुझे अपना एड्रेस दे सकते हैं, क्योंकि मुझे इस जैकेट को धोकर लौटाना भी तो है, क्योंकि ये भी गीला हो गया है। तो वो कहता है कि इसकी ज़रूरत नहीं है। आगे वो ज़ेंग्यू को लेकर एक शॉप में जाता है। ज़ेंग्यू कपड़ों को ट्राई करने के लिए गई थी एंड President Gu यहाँ पर बैठा था। तो दो वर्कर आपस में बातें करने लगती है कि यह लड़का तो कितना ज़्यादा हैंडसम है, लगता है कि कोई सेलिब्रिटी है, क्या इसकी कोई गर्लफ्रेंड होगी या जो लड़की साथ आई है क्या ये इसी की तो गर्लफ्रेंड नहीं है ना। President Gu उन दोनों की सारी बातों को सुन रहा था। वो अपने मन में सोचता है कि क्या मैं पागल हो गया था जो उसे यहाँ ड्रेस खरीदवाने के लिए लाया। तभी ही उसकी नज़र सामने जाती है। वर्कर कहती है कि वाओ, ये ड्रेस तो तुम पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो President Gu उसे ही सिर्फ देख रहा था। वो कहती है कि ये ड्रेस मेरे लिए थोड़ी सेक्सी है, पर जब वो President Gu की ओर देखती है तो वो अपने आप को ढकने लगती है क्योंकि वो बस उसे ही घूरे जा रहा था। तो ज़ेंग्यू कहती है कि मुझे कोई दूसरी ड्रेस चाहिए। वर्कर कहती है कि पर ये ड्रेस तो तुम पर काफ़ी ज़्यादा सूट कर रही है। President Gu खड़ा होकर कहता है कि इसके लिए कोई दूसरी ड्रेस लेकर आओ जो कि लूज फिट एंड कॉलर वाली हो। तो वर्कर ये ढूंढने के लिए चली जाती है। President Gu ज़ेंग्यू के पास आकर कहता है कि तुम प्रीटी हो, ड्रेस नहीं, तो थोड़ी कॉन्फिडेंट रहो। वर्कर आकर कहती है कि एक्सक्यूज़ मी, मुझे ड्रेस मिल गई है। तो ज़ेंग्यू ड्रेस ट्राई करने के लिए चली जाती है। President Gu अपने मन में सोच रहा था कि ये तो बिल्कुल शवयू जैसी लग रही थी। शवयू President Gu की ex girlfriend and ex fiance है एंड आनु वो उसका ही बेटा है। ज़ेंग्यू ने ड्रेस पहन ली थी, पर जब वो उस ड्रेस की कीमत देखती है तो वो तो काफ़ी ज़्यादा महंगी थी। वो President Gu को ये बात बताने के लिए आ रही थी, पर President Gu कहता है कि ये लो मेरा कार्ड और इसे जल्दी से स्वाइप कर दो। ज़ेंग्यू उसे कहने वाली थी कि मैं इस ड्रेस को अफोर्ड नहीं कर सकती, पर ड्रेस में पैर लगने की वजह से वो गिरने वाली थी, तो President Gu उसे बचा लेता है। फिर वो उसे कहता है कि तुमने आनुओं की जान बचाई है, अगर मैं तुम पर मिलियन भी खर्च कर दूं फिर भी ये काफ़ी नहीं होगा, तो चुपचाप मुझे तुम्हारी मदद करने दो। ज़ेंग्यू कहती है कि मैंने आनुओं को बचाया और आज तुमने मुझे बचा लिया, तो हिसाब बराबर हुआ, तो अब हमारा कोई भी लेना देना नहीं है। तो President Gu कहता है कि ऐसी बात है, मैंने तुम्हें बचाया है तो इसका तुम रीपे कैसे करोगी?
ये सीन यहीं पर ही कट होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि वो घर वापस आ रही थी एंड सोच रही थी कि क्या मुझे अपनी बॉडी देकर उसे रिपे कर देना चाहिए, पर फिर सोचने लगती है कि नहीं नहीं, मैं ऐसा क्यों सोच रही हूँ। वो दरवाज़ा धीरे धीरे खोल रही थी और सोच रही थी कि अच्छा है कि इस वक्त घर पर कोई नहीं होगा। वो जब अंदर आती है तो केई उसके सामने ही खड़ी थी। वो कहती है कि सिस्टर, तुमने तो बड़ी अच्छी ड्रेस पहनी है, यह तो लिमिटेड एडिशन है, इसकी कीमत तो लगभग टेन थाउजेंड मिलियन है, तुम्हें ये कहाँ से मिली? ज़ेंगयू से बिना कुछ बात किए हुए चली जाती है। तो केई अपने मन में सोचने लगती है कि इस ड्रेस को मैं तो अफोर्ड नहीं कर सकती, तो क्या हुआ, मैं इसे भी इस ड्रेस को पहनने नहीं दूंगी। ज़ेंगयू जब कपड़े बदल कर नीचे आती है तो देखती है कि उसकी ड्रेस तो पूरी फटी हुई है। वो कहती है कि केई, ये तुमने क्या किया, इस ड्रेस को तुमने क्यों फाड़ दिया, मुझे इस ड्रेस को लौटाना भी था, मैं इस ड्रेस को रेंट पर लाई थी। तो केई कहती है कि सिस्टर तुम तो बड़ी रिच हो गई हो। तो ज़ेंगयू कहती है कि मैं इस ड्रेस को अफोर्ड नहीं कर सकती, तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया, मैं इसे उधार पर लाई हूँ। ग्रैंडमा आती है सीधा उसे लाठी मार कर कहती है कि क्या तुम अपने पैसों का शो ऑफ करना चाहती थी ताकि बाहर वाले लोग तुम्हें देखें। वो उसे लाठी से मारने लगती है, तभी ही कॉल आता है। तो ग्रैंडमा कहती है कि तू लकी है इसलिए आज तू बच गई। ग्रैंडमा फिर कॉल पिक करने के लिए जाती है, फिर शौक होकर कहती है कि क्या कैफेंग अभी हॉस्पिटल में है। अगले सीन में ये लोग भागे हुए हॉस्पिटल में जाते हैं। आंटी साहब कहती है कि कैफेंग तुम्हें क्या हुआ है, उठो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं ज़िंदा कैसे रहूँगी। ग्रैंडमा कहती है कि माय ग्रैंडसन, मुझे बताओ कि तुम्हें किसने मारा, मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। तो कैफेंग कहता है कि मैं रास्ते से जा रहा था, मेरे सामने लोगों का एक ग्रुप आ गया और उसने मुझ पर हमला कर दिया। तो आंटी साहब कहती है कि तुम्हारे चेहरे पर तो कट लगा हुआ है, लगता है कि तुम्हें आराम करना चाहिए। तो ग्रैंडमा कहती है कि हाँ हाँ तुम आराम ही करो। सेंगयू केई से पूछ रही होती है कि क्या तुमने ही मेरे ड्रेस का ये हाल किया ना, पर तुमने ऐसा क्यों किया? तो केई कहती है कि मैं नहीं किया, क्योंकि मैं नहीं देख सकती कि तुम मुझसे भी अच्छे अच्छे ड्रेस को पहनो, जो चीज़ मेरे पास नहीं है वो चीज़ तुम्हारे पास भी नहीं होनी चाहिए। ये सुनकर ज़ेंगयू अपने मन में सोचने लगती है कि केई वो तो Zhang फैमिली की सेकंड डॉटर है, पर मैं क्या हूँ, मैं तो एक ट्रबल मेकर हूँ, भला मेरी बराबरी उससे कैसे हो सकती है। सो, आज का चैप्टर यहीं पर ही ख़त्म होता है। Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.